Hello everyone, welcome to back my channel. आज मैं ये biscuit se ice cream बनाऊंगी जो बहुत ही इजी होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये चार अलग अलग फ्लेवर के बिस्किट लिए हैं, बाउंस वाले। तो इन्हें मैं सबसे पहले सारे निकाल के अलग कर दूँगी। यहाँ पे आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं, आप म, आपके मनपसंद की जो भी हो सब चलेगी, अलग-अलग प्रकार की। तो यहाँ पे मैंने सारे निकाल दिए हैं। अब हम इन्हें सबसे पहले थोड़ा तोड़ देंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में, बिल्कुल इस तरह, ताकि हम ब्लेंडर जार में जब डालें तो ये आसानी से इसका पाउडर बन सके। तो ये देखिए, मैंने ये बड़ा वाला ब्लेंडर जार लिया है और इसमें मैंने सारा डाल दिया है। अब यहाँ पे मैंने ये आधा कटोरी दूध लिया है। ये दूध ठंडा है तो आप, और इसमें थोड़ी मलाई है, तो आप इसमें ठंडा दूध ही इस्तेमाल करिएगा। और इसमें थोड़ा सा चीनी डालिएगा। यहाँ पे मैंने लगभग तीन चम्मच लिया है और डालने के बाद इसे हम पीसेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये कप लिए हैं प्लास्टिक वाले और ये देखिए हमारा ये फाइनली पीस चुका है। तो अब हम इसे इस कप में डाल देते हैं फटाफट। तो यहाँ पे देखिए हमने डाल दिया है पूरा और इसमें मैं स्टिक्स लगा दूँगी। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा इस गर्मी में और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है। अब ये हमारे पास स्टिक्स थी पहले की, तो इसे मैं इसमें डाल दूँगी सारे और इसे फ्रीज़र में रख दूँगी लगभग पूरी रात। तो यहाँ पे हमने पूरा रात रखा था और ये सॉरी थोड़ा लेट हो गया था वीडियो लेने में। सो बहुत ही अच्छी आइसक्रीम बनी है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you.